नमस्कार, स्वागत है आपका Bharat Live के Facebook पेज पर। Bihar में बढ़ते कोरोना के हालात को देखते हुए सरकार ने आज कई अहम फैसले लिए हैं। नीतीश कुमार ने आज लगातार चार पाँच घंटों की मैराथन बैठक के बाद Bihar में कई फैसले लिए गए। Bihar में अब शाम छः बजे से नाइट कर्फ्यू का जो समय था वह चार बजे तक ही सीमित कर दिया गया है और पहले की अपेक्षा अन्य पाबंदियां भी लगाई गई हैं। Bihar में बढ़ते कोरोना के हालात से निपटने के लिए Bihar में क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रुप की बैठक के बाद नाइट कर्फ्यू का समय बढ़ाने का फैसला लिया गया है। प्रदेश में नाइट कर्फ्यू अब छः बजे से ही लागू होगा, मतलब नाइट कर्फ्यू शाम छः बजे से लागू होगा। इस तरह नाइट कर्फ्यू में अब शाम छः बजे से सुबह छः बजे तक यानी बारह घंटे का होगा। सभी दुकानों को अब शाम चार बजे तक बंद करना होगा। साथ ही Bihar सरकार अब कोरोना से जान गंवाने वाले का अंतिम संस्कार अपने खर्च पर कराएगी। ये कहीं ना कहीं एक बड़ा फैसला होगा Bihar सरकार का, क्योंकि अभी तक देखा जा रहा था कि बहुत ऐसे परिजन थे जिनको अंतिम संस्कार के लिए समय के साथ-साथ अन्य जो सुविधाएं हैं वो नहीं मिल पा रही थी। नीतीश कुमार ने आज जो क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रुप के साथ बैठक की है उसमें स्वास्थ्य विभाग के प्रधान सचिव प्रत्यय अमृत व विकास आयुक्त आमिर सुबहानी ने ऑनलाइन प्रेस कॉन्फ्रेंस कर यह जानकारी दी है। हालांकि नाइट कर्फ्यू का यह नियम पब्लिक ट्रांसपोर्ट, कृषि कार्य, औद्योगिक इकाई, निर्माण कार्य, स्वास्थ्य स्वास्थ्य प्रतिष्ठान और इस संबंधित कार्यों, ठेले पर फल सब्जी की बिक्री करने वाले रेस्टोरेंट इत्यादि पर लागू नहीं होगा। मतलब सीधा सीधा कहा जाए तो जो भी मूल सुविधाएं हैं जिसके बगैर लोग नहीं जी सकते हैं उस पर खासा पाबंदी नहीं लगाई गई है। यह सख्ती अभी का जो नोटिफिकेशन Bihar सरकार का जारी हुआ है, यह सख्ती 29 अप्रैल से लागू होकर 15 मई तक अगले आदेश तक जारी रहेगा। कोरोना को नियंत्रण करने के लिए सरकार ने कई अहम फैसले लिए हैं।
जिसमें सभी सरकारी एवं गैर सरकारी कार्यालय 25 प्रतिशत उपस्थिति के साथ कार्य करेगी। इसके पहले भी खबर आई थी कि तैंतीस परसेंट के साथ कार्य किया जा सकता है और सभी कर्मी को घर से काम करने के लिए प्रेरित किया जाएगा। जैसे वर्क फ्रॉम होम की बातें कही जा रही थी, वो कहीं ना कहीं अब सरकार ने भी उस पर मुहर लगा दी है। सभी सरकारी एवं गैर सरकारी कार्यालय शाम के चार बजे बंद हो जाएंगे। बिहार में बारह घंटे का नाइट कर्फ्यू लगाया गया है और इसमें कोविड के लक्षण वाले रोगी, मतलब जिनका टेस्ट निगेटिव भी आया है, उनको भी अस्पताल में भर्ती कर उनका इलाज किया जाएगा। सभी वेंटिलेटर को चालू करने के लिए स्वास्थ्य विभाग एवं जिला प्रशासन द्वारा सख्त कदम उठाए जा रहे हैं। अपने अपने स्तर पर सरकार ने कहा है कि अपने अपने स्तर पर सभी जिला के जो जिलाधिकारी हैं वे अपने अपने स्तर पर आवश्यक कार्रवाई करें। पश्चिम बंगाल सहित अन्य राज्यों से चुनाव से लौटे पुलिसकर्मी की कोविड जांच की जाएगी। इसमें यह ध्यान रखा जाएगा कि वे अन्य लोगों से मिले नहीं, जिससे कोविड का संक्रमण न फैले। बिहार में बहुत सारे ऐसे पाबंदियां लगाई गई है जिससे आने वाले समय में जो प्रोग्राम्स होने वाले थे, जो शादियां होने वाली थी, उस पर भी कहीं ना कहीं लोगों को समस्या उत्पन्न हो सकती है। सीएम ने स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों और एसपी, सभी जिलों के एसपी डीएम को <clears throat> कुछ निर्देश जारी किए हैं, जिसमें कोरोना संक्रमण के इलाज में किसी प्रकार की कोई कोताही न हो, इस पर विशेष ध्यान दिया जाएगा। एक मई से 18 वर्ष से 44 वर्ष के लोगों को भी टीकाकरण कराया जाएगा। राज्य सरकार मुफ्त टीकाकरण कराएगी। टीकाकरण को लेकर पूरी तैयारी रखने को सभी जिलों को डीएम और एसपी को निर्देश दिए गए हैं। जिले में इलाज की पूरी व्यवस्था रखें, अनुमंडल स्तर पर भी पूरी तैयारी करें। आईजीआईएमएस जो पटना का अस्पताल है, उसको कोविड डेडिकेटेड अस्पताल बनाने की भी घोषणा की गई है। सरकार ने कहा है कि उसको कोविड के लिए रिजर्व किया जाएगा, जहां पे इसके पहले सौ बेड की वहां व्यवस्था थी, जिसमें सौ लोगों को फ्री में इलाज की व्यवस्था की गई थी।
Bihar में अगर हम बात करें तो प्रथम चरण में 25 मार्च 2020 से 14 अप्रैल 2020 तक 21 दिनों का Lockdown पिछले समय में पिछले बार लगाया गया था। मतलब हम अगर बात करें पिछले जो कोरोना का पहला फेज़ था जिसमें पहली बार कोरोना भारत में दस्तक दी थी, उस समय द्वितीय चरण में 15 अप्रैल 2020 से 30 मई 2020 19 दिनों का लगाया गया था। तो कहीं ना कहीं सरकार अब इस पर विशेष ध्यान देने जा रही है, जिससे लोगों को फ़ायदा होगा, कोविड से संक्रमण न फैले इसके लिए लोगों को कैसे बचाया जाए, इसके लिए सरकार सख्त कदम उठा रही है। वहीं अगर हम बात करें शादी या अन्य फंक्शन की, तो शादी में लगभग 50 के आसपास लोगों को एकत्रित होने की छूट मिली है। वहीं श्राद्ध क्रम में 20 से 25 लोग एकत्रित हो सकते हैं। Bihar में कोरोना संकट को देखते हुए आज जो बैठक हुई उसकी मुख्य बातें, शादी समारोह में सिर्फ 50 लोग ही रहेंगे, शादी में कर्फ्यू रात बज 10 बजे तक प्रभावी होगा, डीजे पर पूर्णतः बैन रहेगा, कोरोना से मरने वाले का सरकारी खर्च का अंतिम संस्कार का जो उसका जो खर्च आएगा वो सरकार उठाएगी और शाम 4 बजे सभी ऑफिस बंद हो जाएंगे। 25% के साथ उपस्थिति होगी, 25% के साथ जो भी ऑफिस हैं या जो भी एसेंशियल सर्विसेज हैं। रेस्टोरेंट में रात 10 बजे यानी 9 बजे तक खाना ले जाने की अनुमति है। सार्वजनिक परिवहन में 50% सीटें पर ही यात्रा करने की छूट दी गई है। अगर हम सीधा सीधा बात करें तो नीतीश कुमार की सरकार पिछले बार Lockdown की वजह से जो समस्याएं आम जनता को झेलनी पड़ी थी उसको लेकर खासा चिंतित हैं और जिसको लेकर सरकार ने इस तरह का क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रुप के साथ बैठक करके फैसला लिया है। कोविड के हालात को देखते हुए Bihar में लगातार कोरोना के केसेस बढ़ते जा रहे थे और ऐसी खबरें आ रही थी कि अगले महीने के फर्स्ट वीक में कोविड बहुत ही खतरनाक डेंजरस जोन में हम लोग जा सकते हैं और इसको देखते हुए सरकार ने इस तरह का फैसला लिया है। तो जो भी आपके मन में सवाल होगा वो कमेंट में कमेंट करें, हम आपके सवालों का जवाब देने की कोशिश करेंगे।
धन्यवाद।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो सब्सक्राइब बटन दबा के चैनल के सब्सक्राइब कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।